स्टीफन हॉकिंग शारीरिक रूप से विकलांग होने के बावजूद दुनिया के सबसे अनूठे वैज्ञानिक हैं। स्टीफन हॉकिंग का जन्म 8 जनवरी 1942 को इंग्लैंड के ऑक्सफोर्ड शहर में हुआ था। स्टीफन हॉकिंग भौतिक और ब्रह्मांड वैज्ञानिक के अलावा लेखक भी हैं। ये कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में सैद्धांतिक ब्रह्मांड विज्ञान केंद्र के शोध निर्देशक भी रहे। स्टीफन के पिता डॉक्टर और माँ हाउसवाइफ थी। दोनों ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से शिक्षा ग्रहण कर चुके थे। स्टीफन की बुद्धि का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उन्हें बचपन से आइंस्टीन के नाम से पुकारा जाता था। हॉकिंग का आईक्यू 160 है, जो किसी जीनियस से कहीं ज़्यादा है। स्टीफन को घड़ियों की आंतरिक संरचना को समझने की ज़्यादा रुचि थी, इसलिए वह घड़ियों के सारे पुर्जे अलग कर उन्हें फिर से जोड़ा करते थे। स्टीफन के पास 12 मानक डिग्रियों के साथ अमेरिका का सबसे उच्च नागरिक सम्मान भी था। स्टीफन आज भले ही एक महान वैज्ञानिक हैं, लेकिन वह अपनी कक्षा में औसत से कम अंक पाने वाले छात्र थे। स्टीफन को गणित में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी। स्टीफन ने एक बार कुछ लोगों के पुराने इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के हिस्सों से कंप्यूटर बना दिया था। स्टीफन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से मैथ की डिग्री हासिल करना चाहते थे, पर उस समय वहाँ मैथ की डिग्री नहीं दी जाती थी। स्टीफन ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से फिजिक्स और केमिस्ट्री में डिग्री हासिल की है। स्टीफन को 21 साल की उम्र से ही सीढ़ियों से उतरते वक्त बेहोशी महसूस होती थी। हॉकिंग को जब डॉक्टर को दिखाया गया तब पता चला कि उन्हें न्यूरॉन मोटर डिसीज नामक आनुवंशिक बीमारी है, जिसका कोई इलाज नहीं है। इस बीमारी में व्यक्ति का अंग धीरे धीरे काम करना बंद कर देता है। डॉक्टर ने बताया कि स्टीफन अब ज़्यादा से ज़्यादा दो वर्ष के मेहमान हैं। तब स्टीफन ने कहा था कि मैं दो वर्ष नहीं, पचास साल तक जीऊँगा और आज वह पिछहत्तर साल से भी अधिक के हुए। स्टीफन हॉकिंग ने जीवन में दो बार शादी की और उनके तीन बच्चे हैं। स्टीफन को भौतिक में छोटे बड़े कुल बारह पुरस्कारों से नवाजा गया। हॉकिंग को अल्बर्ट आइंस्टीन पुरस्कार 1978 में दिया जा चुका है। हॉकिंग के प्रसिद्ध खोजों में ब्लैक होल, हॉकिंग रेडिएशन का विचार शामिल है। हॉकिंग की लिखी किताब a brief history of time दुनिया के विज्ञान जगत में तहलका मचाने वाली किताब थी। हॉकिंग का दोनों बीवियों से तलाक हुआ है, जिसका कारण उनका भगवान के अस्तित्व को चुनौती देना है। हॉकिंग ने 2007 में अंतरिक्ष की सैर की, जिससे जिसमें वह शारीरिक रूप से फिट पाए गए। हॉकिंग को किताबें पढ़ना और लिखना पसंद था। हॉकिंग को हर तरह का संगीत पसंद है। हॉकिंग पर 2014 में थ्योरी ऑफ एवरीथिंग नामक फ़िल्म भी बन चुकी है। 14 मार्च 2018 को स्टीफन हॉकिंग का निधन हुआ। तो ये थी महान वैज्ञानिक स्टीफन हॉकिंग के बारे में कुछ जानकारी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। ऐसी जानकारी आगे पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक।